How to fix Keeps Restating Problem in any OnePlus series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में Keeps Restating Problem सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल बार-बार रिपीटेडली रिस्टार्ट हो रहा है तो आपको कैसे सॉल्व करना है प्रॉब्लम, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, जो भी सॉल्यूशन होगा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको आसान हो अपने प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो आप भी दोस्तों वीडियो को ऐसे ही देखिए और अच्छे से फॉलो कीजिए। जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करने से आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जो है यहाँ पे मोबाइल को रिस्टार्ट ही कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है सेटिंग, स्क्रॉल डाउन यूटिलिटीज़, उसके बाद आपको जाना है शेड्यूल पावर ऑन ऑफ, और आपका जो ऑफ बटन है वो एक बार चेक कर लेना ज़रूर से, क्योंकि दोस्तों इससे भी कई बार प्रॉब्लम होते हैं। ठीक है, उसके बाद मोबाइल पे चेक करें कि कौन-कौन सा एप्लीकेशन है, कोई भी बैड एप्लीकेशन जैसे कि कोई भी अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ है तो उनको डिलीट करें, अनयूज एप्लीकेशन को डिलीट करें। मोबाइल पे ज़्यादा बैकग्राउंड पे, अ, एप्लीकेशन चल रहा है तो उनको आप जो है बंद कर दीजिए। ठीक है, और अनयूज एप्लीकेशन को डिलीट करके रखिए अपने मोबाइल पे ताकि आपको कोई भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपके मोबाइल रिस्टार्ट क्यों होते हैं, क्योंकि आपके मोबाइल पे स्टोरेज फुल हो जाते हैं तो उसको भी आपको क्लीन अप करना पड़ेगा। एंड देन मोबाइल अगर आप ओवर यूज़ कर रहे हैं तो उससे भी आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप हाई गेमिंग कर रहे हैं, चार्जिंग करते हुए गेमिंग कर रहे हैं तो दोस्तों वहाँ पे भी आपको ये प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो रिस्टार्ट की ये प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे किया जा सकते हैं, ये सारे चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। ठीक है, सारे चीज़ों को अवॉइड करना है। साथ ही साथ फ़ोन को थोड़ा सा रेस्ट देना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि दोस्तों फ़ोन जब रेस्ट का टाइम हो जाते हैं तब यहाँ पे दोस्तों वो खुद ब खुद रिस्टार्ट होते रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको थोड़ा सा फ़ोन को रेस्ट देना पड़ेगा। उसके बाद ये जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे करके भी फिक्स हो जाएगा, इंस्टेंटली भी फिक्स हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों मोबाइल को सेफ मोड पे एक बार रिबूट कर लेना। उसके लिए आपको पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करना है, स्विच ऑफ बटन पे क्लिक करके रखना है दो सेकेंड, उसके बाद ओके कर देना है और आपका मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट।
एंड then आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो जाइए दोस्तों अपने मोबाइल के सेटिंग पर और दोस्तों मेक श्योर आपके सारे कनेक्शंस, ठीक है, अगर ऐसे ही ऑन पर, ऐसे ही ऑन कर रखा है तो आप अपने सारे कनेक्शन को डिसेबल करेंगे, यानी कि ऑफ करेंगे, ताकि आपको यहाँ पे इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम इशू ना हो। साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करें, क्योंकि दोस्तों मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट सबसे मेन काम करते हैं यहाँ पे। तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करना और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। बाय एनी चांस काफ़ी दिक्कतें हो रहा है, सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं कर पा रहा है, कुछ भी सॉल्यूशन नहीं कर पा रहे मोबाइल पे, तो डायरेक्टली जाइए सेटिंग सिस्टम और उसके बाद यहाँ पे आके आपको मोबाइल को फैक्ट्री डेटा रीसेट कर देना है। इरेज ऑल डेटा कर दीजिए। इरेज ऑल डेटा करने के बाद आपका प्रॉब्लम कम्प्लीटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। आप चाहे तो दोस्तों कोई भी सर्विस सेंटर वन प्लस के वहाँ पर जाके भी शो करवा सकते हैं आपके प्रॉब्लम आपके साथ हुआ क्या है, ठीक है। तो ये सारे सॉल्यूशन है जो कि दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैंने कुछ रीजंस बताए हैं आपको किस वजह से मोबाइल रिस्टार्ट होते हैं, तो उसको भी आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना होगा। तो बस दोस्तों ये था आज Keeps Restating Problem सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching. तो लगे तो।